पिरी हर विस्नू के अमतार की सुन लो गाता ध्यान लगाए किष्ण रूप में प्रगट हुए हैं बेद पुरान रहा बतला जो है जग के पालल करता विस्नू जिन का नाम कहा छिसा गर में जो है रहते सेस नांग पे आसन लाए लच्छ मी माता संग विराजे सब दियों जिन को सीस जुगा चतुर भूज है जो कहलाते जिन की लीला वरनी न जाए किष्ण रूप में आए हरी जी किष्ण रूप में आए हरी जी जिन की लीला मन को माई एक राजा भजमान नाम को जिन का पुत्र प्रठुक के हिलाए प्रठुक का पुत्र हुआ भी धूरत सासन सत्तो रहो चला जिजुरत का पुत्र सूरी सेन हुआ मतरा पुरी में बस गया जाए सूरी सेन हुआ बढ़ात जश्वी नोखंड प्रठवी जीत दिखाए उसकी रानी का नाम मरिश्या जिसका बेट बस देवी कहा ब्रस्द बंस में एक धरा जा जिसका बेट बंस में एक धरा जा जिसका उतना में कहाए मतरा पुरी में राज ठकरता हो सासन सत्ता रह चलाए उस राजा के दो पुत्र हुए देवक और उग्र सेन कहाए देवक बड़ा बेटा लगता था कुछ ही दिनों में मर गया हाए देवक जैसे ही मर जाता है उग्र सेन राजा बन जाए जिनकी पतनी पर में सुंदरी रती भी जिनको देखे लजाए पति सेवा में लगी रह दी थी पति सेवा में लगी रह दी थी आति पति बरता रही दिखाद पति अज्या से भूमन निकली सकी सहे ली लिया बुलाए चढ़ गई है रत के ऊपर वो वन बिहार को निकली जाए वन में बहुत घने ब्रक्च हैं सुन्दर सुन्दर फूले दिखाए सभी लताए लहर वही थी मानो जूम के मंगा लिगाए फ़लों से लद के ब्रक्च जुखे थे पुस्पस बंधे रहे बिकिराए बायू मंद मंद चलती थी बायू मंद मंद चलती थी बर्म स्रुगंदी रही समाई कहीं मोर कहीं को यल बोले तोता मैं ना रहे दिखाए नाना प्रकार की मधर बोलियां मन को मंत्र मुख्द किये जाए मीठी मीठी मधर बोलियां पन की सोभा रही बढ़ाए निकट में था एक उचा परवत अति सुन्दर हे रहा दिखाए जिसकी निकट में जमना नदी है कल-कल धारा बहती जाए लहर बिचित्र नदी में उठती जिसकी सोभा नवर नी जाए पवन रेखा सक्यों के संग में रही मनों हर गीत सुना इधर उधर सब लगी घूमने पिछडी पवन रेखाता विहाए महो भयानक पन में समाई रस्ता कहीं सूझ ना पाए दुरमलक नाम का एक तरावचस भूमत हुआ है पहुचाया है देखे के सुन्दर दरावनी की दुरमलक नाम छस गया लभाई देखे के दुष्ट का मातुर हो गया देखे के दुष्ट का मातुर हो गया मन में दुष्ट ता गई समाई उसने सोचा बड़ी सुन्दर है इससे भोग करूंगा जाए जब तक बस में नहीं आएगी भोग कम जा मिले नहीं पाए उसका परचय जानी नहीं तू माया जाल दिया फैलाए माया जाल से पता किया है उग्र सेन की पतनी कहाई उग्र सेन का रूप बना के पवा ने रेखा से बोला जाए काम की एकचा मुझे हो रही काम की एकचा मुझे हो रही काम दियो मुझे रहो सताई मुझे को रती दान दो रानी मुझे को बदन से लोल पिटाए रानी नहीं है पह जाना वामी समझ के बोली जाए आज आपको क्या हो गया है दिन में ऐसे रह बत आय दिन में भोग महा पापे धर्म कर्म सब नश्ट हो जाए आप जैस ग्यानी के मुझे एसी बात नहीं है सोभाय रानी ने राप्छत को समझाया रानी ने राप्छत को समझाया फिर भी दुष्ट समझ नहीं काया दुष्ट दुर्म लेक नहीं है बाना हात रानी का पकड़ा जाए का में पिपासा सांत किया है असिल रूप में गया है आए조ानी के सामने खड़ा हुआ है पवन रेख गई क्रोध में आए लगी धिकर ने उस पापी को यो कि ये सादो बतला है पवन रेख लगी पुरा भला किहने तब दुर्मलिक ने दिया समझाए जान रहा हूँ मैं तू सती है जान रहा हूँ मैं तू सती है मुझे स्राप मत गई ना आए मैं जो कुछ भी धर्म किया हूँ वो सब प्राप्त तुझे हो जाए पुत्रे रखने उत पन्ने हो तुमको कोई भी बांजन केह नहीं पाए पुत्रे ही नहें पवने रेखा तू तनक भी गल्पी मेरी ना आए बांजन रहना देख सकाना मुझे को दुख्य हुआ है आए मैंने तुझ से निपट लिया है तेरा गर्व रहेगा हाँ आए तेरे गर्व से लड़का होगा नोखंड धरती जीत दिकाई पुत्र तो होगा या ति बल साली जिससे सारे लोग डराए बहुत ही बड़ा वो योधा होगा जिसका बल नहीं था है था है लोग दुखी हो जाएंगे उससे जिसको मारन सिरी हरिया ऐसा के गुर्मली के चल दिया भी सड़ी गर्ज न दिया लगाए पवन रेखन राज दवोया समय पराक्रम दिया जिछा है अपने मन को धीर धरोचे अपने मन को धीर धरा पे सक्यन बीचम गई है आई रानी का आली कन करके सक्या बोल पढ़ी साव हाई इतने देर से कहा गई थी हम लोगों को आप बताए कैसे सिंगार इप गड़ गया तेरा बदन विभाय से कापे हाई सारा जिहरा फील अपड़ा है सारा बदन गया मुरजाए सक्यां की मातों को सुन कर पबा ने रेका बोली सक चाए बन की सोभा देख बड़ी में पन की सोभा देख बड़ी में मोज में रस्ता गई भुणाई मार्ग दिखाई पड़ा न मुझको सघन कुझ में गई समाई सोचा जब पीछे को लोटू मुहबाई बंदर गया दिखाई मुझे देख लगचीख मारी नी उसको देख डरी में हाई दोना आखे बंद हो गई माना पट्टी गई बनाई मूर्चत हो धर्ती पे गिर गई सुद बुद सवै गई है भुलाई आखे खुली दूर हुई मुर्चत पंदर वहां से गया पराई बहुत भयानक पंदर था गो गई कलेजा मोको आई पवन रेखा की बार्थे सुनकर सक्या करने लगी हाई हाई अच्छा था सयोग तुमा गई प्रभु ने तुझ ओजिया बचाई रत पे बेठ गई सभी सक्या राज भवन तक गई है आई दस माहे पीता धीर धीरे यारव चड़ने को है आई लड़का हुआ है पवन रेखा को लड़का हुआ है पवन रेखा को भी साने दियाटे हासे लगाई कापन लग गई धरती मोतो रही आंधिया देज सुनाए अंधिकार हुई दसों दिसाए मानों महां प्रलैनी राए लाखों पेड़ियों खड़ गए जड़ से ओ सों दूर बोड के जाए बादल गर्जे पुजुरी चमके तारे तूट तूट गिर जाए माघ महीना तेरा स्तिथी को गुरू बार का दिन ने कहाए पुत्र हुआ है पवन देखा को पुत्र हुआ है पवन रेका को राव पद्र भार सुनाए धीरे धीरे सांत हुआ जब जो तिस उग्रि सेन बुलिवाए सात्र नुसार बिचार कराई लगन महूरत रहे दिखाई बड़ात जस्वी होगा वालक देगा भू मंडल को हिलाई सभी असरों को बस में करेगा कश्ट देगा मुनियों का बढ़ाए अधम और दुरचारी होगा जिसको देख काल डर जाए छीनेगा यह राज सिंगाउश्वन जीनेगा यह राज सिंगासन सब को लेगा अधीन बना यह पापी के अत्याचारी से सादू जन सब तुरुस्त हो जाए अत्याचारी अधर्मी होगा यकी हवन देगा रुकवाई इसको मारने सिरीहरी विस्टनू आएंगे किश्ण रूप बनाए सुनके जोतिसकी बातों को उग्र सेन जी गई घविराए कंसे उसका नामी रखोयो पूजा पात रहे करवाई दिये ब्राम हड को दान दच्छणा दिये ब्राम हड को दान दच्छणा सबने विदा लिया सिनाई पाच बर्स का हुआ है वालक पिया भारी उतपात मचाई साथ मिले करके बच्चों को यमना जी मैं देना दवाई चड़ा के ब्रक्चों पर हे पटकता बांध के लटका देता है जैसे जैसे बढ़ा है होता पैसे पैसे पाप बढ़ा है इस दिन नया कष्ट देता है मत्राबाति को रह सताय द्रास्त हो गई नगर की जनका प्रास्त हो गई नगर की जनका उग्र से निको रह समझाई प्रास्त कर दिया नगर को बालके बोले आप कहां हम जाए बोला के कंस को राजा डाटा किन्तु अधर नहीं पढ़ पाए बाले घाती को समझ नयाया भी सर दिया उत पाते मचाए कंस का अत्या चार बढ़ गया राजा का दुख कहां न जाए उग्र सेन लगे हरी को मनाने हे प्राबुजी हो आप सहाय आठे बार से का हुआ गंस तो आठे बार से का हुआ तंस तो चड़ी गया है मगद पे जाए जहां करा जा जरा संद था जाके अकेला गय टकराए मल युद्ध सुरू करे दिया है जरा संद पो दिया हराए महाबरी जरा संद हर के अपना लिया दमांद बनाए दो कन्याओं की साधी रचोय कंस के हाथ में दिया थमाए रूपियों बन से भरी थी दोनों कंसले के मथरा को आय अपने पिता को हाथ जोड़ के अपने पिता को हाथ जोड़ के सारी वाते दिया बताए उग्र सेन जी सोच में पड़ गए दोष्ट कही ना मुझे सताए उनका तोच सत्में बदला कुछ भी उनके समझ नया एक दिन पूजा पर दे बैठे राम राम रट रहे लगाए कंस ने कहा मत करो पूजा पूजा में दिया बिघन कराए लाख कम जाया उग्र सेन ने तुम लोहरी सेने हे लगाए क्रोध में आकर कंस ने बोला क्रोध में आकर कंस ने बोला राम राम रट क्यों हो लगाए महादेओ तुम क्यों नहीं गईते राम नाम मुझे नहीं सुहाए महादेओ का नाम जपो तुम सिब कश्टों को देगे मिटाए राम का नाम अभी से छोड़ो पिता को कंस रहा समझाए उग्र सेन तब कंस से बोले मुझे को कुछ भी समझ नहीं मिला नहीं गुरु मुझे आज तक जो मुझे को उपदे से बताए तुम ही मेरा गुरु है बेठा तु ही मेरा गुरु है बेठा सिक्छा मुझे को रहा दिलाए मानव अभी तक नहीं जानता क्या राम क्या सिब केहलाए मेरे नजर में सभी एक हैं दोनों बरावर हैं केहलाए किंदु राम मेरे इश्च देव हैं इनको छोड़े न सकता हाए उग्र सेन की बात को सुनके कंस गया है क्रोधे में आए क्रोधे में कंस ने पागल होके पिता पे दिया हे लात चलाए उग्र सेन गिर पड़ धर्ती पे उग्र सेन गिर पड़ धर्ती में कंस सिंगा सन बेठा जार पन बेठा मतुरा का रोजा नंगर डंडोरा दिया पिटवाई जब तप कोई धर्म करे ना नंगर बास सब गई घविराए पाप लगा सर चड़ कर बोलने उन करने वाला है डराए कंस के नाम इसका दे दुनिया कोई नहीं जो सिरे उठा इत दिन उसके मन में आया इन लोक को छीन लुजाए सेन सहत ले किया चड़ाई सेन सहत ले किया चड़ाई लेके में भी फल हो लोट के आय मंत्री गल सब लग समझाने सो असमे गितर ये बत लाए बुरे दिन बुध भी परीत होती खित की बात भी नहीं सुहाय अत्या चार लगावो करने प्राहिमा में सब लोग चिलाए काप उठी जब धरती माता लिये अवितार हर बेद बताए सूर सेन का बेटा वस दियो जो देवकी से व्याही रचायर इस्ते में बेहन जो पंसक लग थी रिस्ते में बेहन जो कंस की लग दी देवकी जिसका पिता कहाय सादी हुआ बड़ी धूम धाम से कंसी वी जिसमें हाथ बटाए पन्रह हजार दिया घोड दहेज में अठारा है तो रथ जिया सजा दो सो तरुडी दासी दिया है मंगल चार रहा है गवाय बरबध को ले कंस चला है अकास बाली तवे सुना है हे कंस तू बात को सुन ले जिसको रख पैतू लिये जा इस देवटी का अठिवा बेटा इस देवटी का अठिवा बेटा तेरा काल बन जग में आय कंस काप गया भाई के मारे तो रत ही रत को दिया रुकवाई कप गए भरती कप गए अंबर लिया होत तलवार उठाए क्रोधत हो करिकंस ने बोला कोन है छलिया सामेने आय कितने में नारद आ पहुंचे नारा यड का ध्यान लगाए क्रोधत कंस को नारद जीने दिया है असली बात बता ये तो है आकास की बाड़ी ये तो है ये आकास की बाड़ी कभी न निश्पल होने पाई मेरी काल पनी है देवी की दूंगा मैं देवकी को मिटाई रहे बासना बजे बसुरिया करदन दूंगा धर से उड़ाई एसा सोच कर पापी दुष्ट ने पकड लिया देवकी को जाई गरदन पे तल बारे रख दियो क्योंकी भाई से गई घवराई पेरे पकड भाई से बोली किसी ने दिया है जगडा लगाई एसा नहीं हो सकता भाईया काल को अपने छोड़ सकूना तेरी करदन धूंगा उड़ाई खून का प्यासा मेरा खड़ागे धूंगा इसकी प्यास बुझाई काल नजर आने लगा तुझ में कहके जिया तब खड़गे चलाई भीच बचाओ किया बस देवे ने पकड लिया तलवार को आए क्रोध को अपने सांत करो तुम्हे बस देओ बहु विधी रह समझाई पुत्र ना इसका काल तेरा फुत्र ना इसका काल तेरा इसको क्यों तुम्हारे आए इसके फुत्र को तुम्हें देदूंगा देना मौत की नीद सुलाई कैसे करू विश्वास में बस देओ इसका भरोसा कोन दिलाई हम दोनों को केद करू तुम्हे कारागार में दो डलवाई जैसे ही बच्चा पैदा होगा देना तुम उसको मरवाई इस अब लाने क्या ही बिगाड़ा ये सपारे जो तु सस्त्र चलाई बस देओ की बातों को सुन कर बस देओं की बातें सुन कर कैंस बिमान को दिया उड़ाए मतरा पुरी में जा पहुंचाए कारा गार दिया खुलवाई कैद कर दिया काले को अपने पहरा उन पर दिया लगाई एक एक करके सभी सुसूपो दिया मौत की नीद सुलाई अठने की जव्या गई वारी जो की कंस का काले कहाई हाते हकड़ी पाहों में बेड़ी जनजीरों से दिया बन्धवाई कड़ा कर दिया कंस न पहिड़ा कड़ा कर दिया कंस न पहिड़ा काल पे अंकुस दिया लगाई फोनी तो हो कर रहता है इसको कोई टाले न पाई भादो माह की अस्तम सिथिको चन में लिये नंद लाला आया आय सारे द्वारे पाल सो गई है त्यो की बस दो गई घबिरा दसदा के घर में माह माया जेले में विष्णू गई समाया हाते हकड़ी पाहों की बेड़ी अपने आपी ही खुलता जाय जेल कताला खुला पड़ा है जेल कताला खुला पड़ा है मुझको दो ग्रज में महुचान बसु देव से किष्ण जी बोले यसदा के घर देना सुलाए उनकी पुतरी है महमाया कंस को देना उसको लाए टोकिरी में तब बसु देव ने तिरी किष्ण को लिया उठाए बादल गरजे बुजरी चमके काले बादल रह मन राए किष्ण को ले बस देव चल दिये यमना जी में गए समाय जोर से पानी लगा वरसने जोर से पानी लगा वरसने से सिनाग दियो छत्री लगा चरण चून को यमना उमडी बस उदेव कुछ समझ न पाए हरसत हो गए चरण को चूकर रभू ने दिया पाउ लट काए नीने में सारे ब्रज के वासी यसदा के घर गए समाय सिरी किष्ण को वही सुला कर महमाया तो लिया उठाए जैसे जैसे देर हो रहा देव की भाई से रई घब राई महमाया को लेकर बस दो महमाया को लेकर बस दो पोच गए तब चेली में आई सारे बंधन खुद ही बंध गए जेल में ताला गया दिलाए सोये पहरे दार जग पड़े अदबुद लीला रहा दिखाए सोया कंस भी जग चुको है अपना सेवक दिया पठाए जाओ देव की के पुत्र को लाओ मौत की नीन दूँ उसको सुलाए पुत्र के जगह पुत्री हुई है सेवक कंस को दिया बताए येसा तो नहीं हो सकता है मेरा काल बन पुत्री आए खुद ही जाकर में देखूँगा फिर छल या छल दिया कराए जेल के पास कंस जा पहुँचा देवकी बस देव गई घविराए महमाया को गोद सचीना देवकी रही बिला पे लगाए मेरी पुत्री को बत मारो मुझसे ओर सहा नहीं जाए भले मार दो मुझ को भाईया तनक दया नहीं कंस को आए जैसे ही सोचा पटक दू इसको जैसे ही सोचा पटक दू इसको देवी और के आकास में जाए मुझ को क्या मारेगा बैरी तेरा काल गया है आए सोच तुम अब अपने बारे में सुनके कंस गया घबरा तेरा काल बेठा गोपुल में केशने का नहीं आना में कहा आए कहके अंतर ध्यान हो गई बिंद पे आसन दिया लगा देवी की बातों को सुनकर कंस छाती को भी तत जाय हात पाउं की बेड़ी काट के हात पाउं की बेड़ी काट के जोगी बसेओं को दिया चुडार बेहन बेहनों इसे मापी मांगा मुक्त दिया उनको करवाए हुई भोर जगनंद यतोदा उत्र को देख गए हर साय पत पतनी आनंदत हो गए जो तिस को है लिए बोलवाए खुद हो करके जो तिस बोला बच्चा नहीं बिधाता या आता है वालक में होगा सकती जो असरों को मारे गिरा है ब्रज का उद्धार करेगा यह प्रज का उद्धार करेगा तिष्ण नाम दो तुम रखवाए अन्य धन्य गौद छेना धे करे जो तिस को दिय बिधा कराई केश्निक जन्म का मना महो सवे ब्रज मन डल सवे स्वर्गे दिखाई जूमे उठे ब्रज के नर नादी नंद या तोदा रए हर साइड धोल नंगाडा चहू और वाजे सभी अनंद ते रहे दिखाई नंद या तोदा वारी वारी केश्न को गोद में रहे किलाए हुआ समापन जन्मों सब का हुआ समापन जन्मों शव का सुनके गंस गया गुशाई गुशे में आकर तभी गंस ने पूतन को है दिया पठाई माया रच दिया है पूतना ने ओरत काली अभे से बनाए बच्चों को मारने वाली पूतना जिसका पूतन पुरगाओं कहाई आकास मार्ग से उड़के उतरी नंद के घर में गई समाए बालों में फूलों का गजरा गजव की रही का मरला चिकाय कान में पुंडल जूल रहता पान में कुंडल जूल रहा था रईव मंद मन मुसकाय मन को मोहित जो करती थी जिसको कोई रोक न पाय हाते में कमल को धारण करके मानो लक्ष मी रही दिखाय नंद के घर में जा पहुंची है भगवान किष्णे को देखी जाए नेत बन्र कर किष्णे प्रभू ने किष्णे को गोद में लिया उठाय जैसे बूर के सर पे उठाता बैसे ही उतनन लिया उठाय रोहेडी उठाते देख रही है रोहणी उठाते देख रही है फिर भी बात समझ नहीं पाई गोद में लेके पिसेला इस तन केष्णे के मुह से दिया लगाय दुर धर्ग से भरा इस तन में सब से दीखा जहर जनाय केष्णे जिक रोधत हो इस तन को तोनों हाथ तत पिये दवाय प्राण समेत लगे दुध पीने छोड़ छोड़ पूत ना चिलाय राग्छिसी को है छूटा पसीना ने नन से रही नीर बहाय हाथ पेर दोन पटकन लागी हाथ पेर दोन पटकन लागी भी सल गरजिन रही लगा परवत के संधरती कापी तीनों लोग को दिया हिलाय लेकर उड़ी है कास मार्ग में आती भाया विनी रही दिखाय मूर्चित हो परवत पे गिर गई दिया परवत का नाम मिटाय चूर चूर परवत कर डारी लंबी काया रही दिखाय गुफाक जैसे छेज नाकी की पेट तलाब सरहा दिखाय पुनहेब मूर्चा से है चागी पुनहेब मूर्चा से है जागी फिर से किसने को लिया उठाए जिसता ने ठूस दिया है वह में सिरी केसने जी गए खिसे आए जब तक चाहे खेली खिला दे कोई भी लीला जान न पाए दात गड़ाए है इस तन में तर्द के मारे रई चिलाए खून पी रहे है पूतना का इस तन का दूद गया ओराए भुजास पूतन जवे चापी प्रभु जी गए क्रोध में आए अंत कर दिये है पूतना का तालिया मरे दन अभी है बाकी अंगले भागे में घूंगी सुनाएं सुनो रे सन तो जान लगाए संजे मोहत ने कहानी बनाए संजो गा कर दी है सुनाए जाने से मार दो केशने को जाए बेव मस्तुर चला सी से जुका के प्रंदावन में पहुचा जाए बालक को वह रूप बनाके तिरी केशने से बोला जाए मुझको अपने साथ किलाओ तिरी केशने जी है मसका मन की मुरादें पूरी कर लो व्यो मसुर गव संग खिलाओ शुरू हुआ खेल बेढ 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 योग शुरू खेल हुआ बेढ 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 योग व्योमा सुर दिया माय रचाए येकेक करके वाल भाल को खुफा के अंदर दिया चुपाय बंद कर दिया द्वार गुपाक। दिया खेल में सब कोहरा आए सिरी केशन को देखे अकेला धेढ या कालिया रूप बनाए सिरी केशन के उपर जपता प्रभू पकड कर गला दवाय पटक दिये धर्ती के उपर प्राल पकेडू दिये उडाय ग्वाल वाल को जाके छडाया वाल वाल को जाके छडाये सिला को जाकर दिया हटाय सब को ले ब्रज मंडल पहुँचे जया दोहन दाउ संग जाँ दूत अपरूर जी वहाँ है पहुँचे गंस कदी जंदेश सुनाय रत पे बैटे सिरी हरी जी प्रंदावन से मतरा जाँ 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 पहुँचे मतरा नंगिरी में रण भूमी जह कंस सजाय राज मार्ग की ओर बढ़ें पुब जा एक रही दिकलाय चंदन फूल स साल सजाखे चंदन फूल स थाल सजाखे कुंदर मुखी रही दिफार छूके कुब जाठीक किये प्रभू पुई प्रशन वो प्रभ को पाई सीरी हरी को लगा के चंदन फूल को माला दिय पहिणा दिय अधी कुब जासी दिय हो गई खुसी की उसकी सी माना बोली में हूं कंस किदासी मेरा नाम तिरबका कहा घिसा हुआ है मेरा चंदन रोज कंस माथा पे लगाए घिसा हुआ मेरा ही चंदन किसा हुआ मेरा ही चंदन रोज कंस माथे पे लगाए रण भूमी की ओर बड़े जगा है धनस का पूछा के जाए धनस के पास में जा पहुँझे जहां पे पहिरे दार दिखाए तोड़े दिये प्रभु धनस को जा करे जह भी साल का निकारी सुनाए चीन लोके थर थर कापी कंस भी भैसे गया घविराए प्रभु जी को सब घेरी लिये पकड़ो मारो रह चिल्लाए हरी उठा के धनस कटकड़ा हरी उठा के धनस कटकड़ा सब का दिये कोज मिटाई कंस किसे ना मार गिराए हाहा कार मता दिये जाए धाला है सूरज रात हो गई कंस को दनक भी नीद नया रंग घूम सजी हुआ सवेरा मजा पता का रह लहराए मल्ली लोग सज धज कर आए कंस सिधासन परहे दिखाए किस्ने और बल्रा में पहुच गई कुबल्यदार पे गया भेटाई दस हजार होती का बल था उसका बल नहीं थाए थाए सिरी केशन को द्वार पे रोका महवत को बल राम बुलाए सुनो महवत बात हमारी त्वार इसम दो इसम को हटवाए पास में राजक जाने दो ना नहीं तो हाती बज नहीं पाई फिर तुम दोस्त हमें मत देना इसने दिया है टांग यडाए कोध में आके महवत बोला वाले क्यों इतना इतिराए बिना किये तुम इस पराजित बिना किये तुम इसे पराजित अंदर नहीं जा सकते हाई तुने बहुत बली मारे हैं इसका भीलो बल अजमाई कहके कजपो उकसायो है भिड़ी गया बलराम से आए जैसे ही बलराम पटूटा उस पे घूसा दिया चलाए मार्चिंगाड पीछ को हट गया देखनवाल या चम भाखाए मन ही मन सब यो धाकापे दर के मारे गय थर राए इन दोनों से कौन जीनेगा इन दोनों से कौन जीनेगा जिसके मार से गद चिलाए करने लगा बचार महाबत कज को दोवारा दिया बढ़ाए केश्णे ने उसकी पूछ पकड ली पूड पकड बलराम हिलाए पटक पटक भूसा चिमार दिये मौत की नीद सुना उस पे दोनों दात तोड के प्रभुने हाथ में लिये उटाए रंग भूम में जा पहुंचे हैं ली नटवार का भेस बना देख कंस भाई भीत हो गया एक कंस भाई भीत हो गया मलों से बोला कसी आए चारा करप से घेरिलो इनको मेरे सामने से दो हटाए चान और भिल गया शाम से आके कंस का जो भाई कहलाए जो थाया ती महाबल साली काल भी उसको देख डराए सिरी हरी ने उस पटक के मारा धिर भी नहार मान में पाए सिरी हरी ने तब प्रोधत होकर यमपुरी को दिया पहुंचाए जैसे ही चाडूर मरो है जैसे ही चाडूर मरा है मुष्ट के आके गए ककिराए वली राम पे जबट पड़ाए पली राम गए क्रोध में आए पटक पटक मुष्टित को मारे फिर भी तलक नहीं घब राए बच्चों से युवा भिड गए रहा असंगत युद्ध दिखाए अधर अनीती अत्याचारिका युद्ध दियाए तुरु करवाए मत्रन गर में मची तबाही कंस रहा डर से घब राए मत्रन गर में मची तबाही मुष्टिक ने पिरहार किया है सिरी बलना में भी जाता किराए हल से प्रहार किये है हल धर सीन पहल को दिये चलाए मोह से खून लगा है गिर ने धर्ती तल में गिर छपदाए देसे गिरा है मुष्टिक जैसे पवन पेग से पेढ गिर जाए गहने बाल बिखर गई माला गिर के धर्ती पर चिलाए देल से उसका सीन दवा कि प्राड पके रूदिये उडाए उसी समय आप पहुचा सल्ले उसी समय आप पहुचा सल्ले सिरी केश्ण से गय टकराई सिरी हरी ने प्यारों से मारा पहर गया सर से टकराई फटा है सर और मौत हो गई सब तक तो सल गया है आए उसको चीर दो तपड़े कर दाए सारे मल गये भाई खाए भाई के मारे भागन लागे भाग भाग के जान बचाए कंसन सबको भागित देख है हाई के मारे गय घब राए आठत सकती साली भाई सकती साली आठत भाई सबी भाई को लिया पुलाई आठ भाई रण खूनी में सूदे बल राम के शने को भेरे आए घेर के युद्ध लगी है करने चारो दरब से कई तक राए कोई धर कोई धर कमार दे आठो अति बल साली दिखाए दो बच्चों पे आठियो बाथे अत्या चार सहा नहीं जाए अनीति पूर्वक युद्ध कराया दर से कोई कह नहीं पाए तब सिरी हरी ने क्रोध में आखे सब सिरी हरी क्रोध में आखे लिए भयानक रूप बनाए हल दर जी भी हलको उठाके आति क्लोध में गए है याँ एक एक करके आठो भाई को पल राम किष्ण ने मार गिराए आठो भाई को मरते देखा कंसे है दात पीस गुर्ला इन दोनों को में मारूंगा हाथ लिया तलवार उठाए कंसे है गरजा सभा मध में तीनों लोक दिया है हिलाए सभा मध में मची तवाही सभा मध में मची तवाही प्रभुठे माया जिया रचाय चारा तरप पेटने ही दिखते बार के बार कैंसे किये जाए उसके बार से किष्ण बचते बार करें तूं खाली जाए कभी खंब में लगता जाके कभी दे बालों से तकिराए पेर पकड़के पटके है प्रभुठे फिर भी खड़ाए सामने आए बिलकुल हार न माने ब्यरी बार बार आके तकिराए कंसे और सुत पाल है बाकी क्पाल क्पाल झाल